2022 में इंटर या मैट्रिक पास ई कल्याण छात्रवृत्ति के लिए तैयार हो जाए। दो लिस्ट में आपको छात्रवृत्ति जो है वो दी जा रही है। जो भी 2022 में bihar board से इंटर या मैट्रिक में फर्स्ट या सेकेंड डिवीजन से उत्तीर्ण किए हैं वो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे। और यहाँ पे दो लिस्ट जारी की जा रही है, जिसमें फर्स्ट डिवीजन और सेकेंड डिवीजन का लिस्ट है। उस लिस्ट में आपको अपना नाम देखना है। उसके बाद सारे डॉक्यूमेंट के आधार पर आपको ऑनलाइन की प्रक्रिया यहाँ पे करनी है, जैसे कि पूरी वीडियो में आपको बताया जा रहा है। तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिए और फटाफट सभी को शेयर कर दे। आपके पास सारे डॉक्यूमेंट की यहाँ पे अपडेट जारी कर दी गई है। साथ ही साथ दो लिस्ट में अपना नाम देखना है, दोनों लिस्ट यहाँ पे आपको देख लेना है और दोनों लिस्ट में अपना नाम देखने के बाद आपको ऑनलाइन करना है। तभी जानते हैं पूरी प्रक्रिया कैसे आपको ऑनलाइन करना है और पैसा आपके अकाउंट में कैसे आएगा, क्या नियम बताया गया है।
आपके नाम जो हैं वो कैसे होंगे, चाहे वो आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं या टेंथ के स्टूडेंट हैं। ध्यान से एक एक का यहाँ पे देखेंगे। सबसे पहले बात कर लें कि ट्वेल्थ में फर्स्ट डिवीज़न में कौन कौन सी जाति यहाँ पे शामिल होने जा रही है, ठीक है। और टेंथ में फर्स्ट डिवीज़न की बात कर लेते हैं। सबसे पहले फर्स्ट डिवीज़न की बात कर ले तो ट्वेल्थ में है तो आप किसी भी जाति के हैं, अनरिजर्व्ड हैं, ओबीसी हैं, एससी हैं या एसटी हैं, ठीक है, आप सभी को फर्स्ट डिवीजन में मिलेगा। वहीं अगर आप टेंथ में हैं तो आप जनरल हैं, ओबीसी हैं या एससी है या एसटी है, आप सभी को फर्स्ट डिवीजन में टेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो सभी जाति को मिलेगा। लेकिन बात कर ले सेकेंड डिवीजन की, सेकेंड डिवीजन में कौन कौन सी जाति को ट्वेल्थ में मिल रहा है और कौन कौन सी जाति को आपका टेंथ में मिल रहा है। सबसे पहले बात कर ले ट्वेल्थ की। ट्वेल्थ की बात कर ले तो अगर आप सेकेंड डिवीजन से हैं तो इसमें सिर्फ और सिर्फ आपके एससी और एसटी शामिल हैं, यानी सिर्फ एससी और एसटी को सेकेंड डिवीजन पे मिलेगा और सेकेंड डिवीजन की राशि जो है वो पंद्रह हज़ार रुपये है। तो अगर आप ट्वेल्थ में सेकेंड डिवीजन से पास किए हैं तो पंद्रह हज़ार, फर्स्ट डिवीजन से पास किए हैं तो पच्चीस हज़ार रुपये। वही टेंथ में आप फर्स्ट डिवीजन से पास किए हैं तो दस हज़ार रुपये और सेकेंड डिवीजन से पास किए हैं तो आठ हज़ार रुपये। लेकिन इसमें जो है, इसमें भी सिर्फ आपको एससी और एसटी, यानी सेकेंड डिवीजन में सिर्फ दो जाति एससी और एसटी को ही मिल रहा है और ये हंड्रेड परसेंट दो हज़ार बाईस का करंट अपडेट है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट को आ, कुछ लोग बता दिए कि ओबीसी को ही मिलता है सेकेंड डिवीजन में, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। सेकेंड डिवीजन में सिर्फ एससी और एसटी को मिलता है। बहुत सारे छात्रों को ये भी नहीं पता होता है कि ऑनलाइन कैसे करें, तो आप ई कल्याण में ऑनलाइन करें या पोस्ट मैट्रिक के लिए करें, आपको एक ही वेबसाइट बिहार हेल्प डॉट इन आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे छात्रवृत्ति की स्कॉलरशिप पे क्लिक करना है। और स्कॉलरशिप पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने छात्रवृत्ति की अपडेट आएगी और यहाँ bihar board के बच्चे आप सबके लिए एक धमाकेदार खबर। डाउटनट के बारे में आप तो जानती होंगे, जहां कोई भी सवाल को स्कैन करके आप बस पांच सेकंड में अपने कोई भी सवाल का वीडियो सलूशन पा सकते हैं। वही डाउटनट इस बार बिहार में टॉपर्स की लड़ी लगा दी है। यहां पर रहे बच्चे रैंक वन, जी हां रैंक वन के साथ साथ रैंक फोर, रैंक फाइव, रैंक सेवन और रैंक एट हासिल किए हैं।
इस जोश को कायम रखते हुए डाउटनट ने अपने अगले बैच जिसका नाम है हासिल बैच लॉन्च किया है, जो कुछ ही दिनों में शुरू होने वाला है। तो अगर आप कक्षा दसवीं या बारहवीं बिहार बोर्ड हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं तो आज ही जाइए और अपने आप को हासिल बैच के लिए नीचे दिए गए लिंक पर जाकर रजिस्टर करें, जहां 10 साल से अधिक एक्सपीरियंस टीचर की टीम आपको टॉपर बनाने में जी जान लगा देगी। तो जल्दी से जाइए और खुद को रजिस्टर कीजिए।
पे आपको सभी अपडेट देखने को मिलेंगे। अब जानिए बाकी की प्रक्रिया के लिए आगे क्या बताया गया है, कैसे लिस्ट आएगा। कर लेंगे कौन कौन से बैंक धारक को यहाँ पे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो बैंक की बात बता दें, सबसे पहले तो आप सभी को पता है कि बैंक स्टूडेंट के नाम पे होना चाहिए। दूसरी बड़ी चीज़ कि कोई भी पेमेंट बैंक जो आजकल चला हुआ है, पेमेंट बैंक अलाउ नहीं किया जाता है। अगर आप पेमेंट बैंक आप डालते हैं तो पेमेंट बैंक में आपके पैसे नहीं आएंगे, ठीक है। चाहे वो आपका इंडियन पोस्ट ऑफिस का पेमेंट बैंक हो या एयरटेल का पेमेंट बैंक हो, फिलो का पेमेंट बैंक हो, ठीक है। बहुत सारे पेमेंट बैंक खुले हुए हैं जिसमें एक लाख तक ट्रांजैक्शन होता है। तो वैसे पेमेंट बैंक को आपको नहीं डालना है। जो भी आप डाल रहे हैं वो आपका बैंक होना चाहिए, ना कि पेमेंट बैंक होना चाहिए। दोनों में अंतर है, ठीक है। तो आपको बैंक का अकाउंट नंबर देना है, चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो। कोशिश करें आप गवर्नमेंट बैंक का, ठीक है, अकाउंट नंबर दें। गवर्नमेंट बैंक जैसे कि हो गए आपके एसबीआई हो गए, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गए, केनरा बैंक हो गए, पीएनबी बैंक हो गए, पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है, बैंक ऑफ इंडिया हो गए। तो ये सभी टाइप के बैंक आपको देने हैं। अगर आप प्राइवेट बैंक देते हैं, एचडीएफसी, ये सभी दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बैंक जो है वो आपको देना है, पेमेंट बैंक नहीं देना है। तो ये सारी बातें आप समझ गए। अब देखिए दो लिस्ट की बात की गई पे bihar board जो है दो लिस्ट में आपको पैसे देगी, तो आपको घबराना नहीं है, दो लिस्ट में पैसे आ रहा है। पहले लिस्ट की बात की जाए, ठीक है, दोनों का बता रहे हैं, मैट्रिक इंटर दोनों का। पहले लिस्ट में बात की जाए तो पहले लिस्ट में वैसे लड़के और लड़कियां शामिल होंगे जिनका मार्क्स जो है तीन सौ है या तीन सौ से ज़्यादा है। पहले लिस्ट में 300 से लेकर 300 ज़्यादा जितना भी मार्क्स है, 400 है, 450 है, ठीक है, 380 है, 300 से 300 प्लस तक का पहला मेरिट लिस्ट आएगा, जिसमें सभी छात्र और छात्राओं को उसके स्कूल कॉलेज के साथ नाम मेंशन होंगे, ठीक है। उस सेकेंड लिस्ट में जो नाम आएगा उसमें आपको 300 से कम, यानी 300 से कम जिनके मार्क्स हैं, गर्ल्स या बॉयज हैं, उनके नाम आएंगे। तो अगर फर्स्ट लिस्ट में आपका नाम नहीं आता है, 300 से कम नंबर है, तो आपको घबराना नहीं है, सेकेंड लिस्ट का वेट करना है। लेकिन ध्यान रखेंगे सेकेंड लिस्ट में सिर्फ एस सी एस टी के नाम आते हैं और कुछ गरीब स्टूडेंट हैं जो मजदूर के बेटे हैं, उन सभी का नाम अगर वो इनकम अच्छा से जमा किए हुए हैं तो उनका नाम भी देखने को मिल जाता है। तो ये हो गया फर्स्ट सेकंड का नियम। की जाए कि 2022 वाले जो ई कल्याण की छात्रवृत्ति है इसके लिए कब से ऑनलाइन कर पाएंगे। सबसे पहली बात कि 2022 की बात कर ले ई कल्याण की, तो दो छात्रवृत्ति आपको मिलती है, ठीक है। एक होता है आपका ई कल्याण, दूसरा होता है आपका पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप। तो आप दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ई कल्याण में ट्वेल्थ की बात की जाए तो ई कल्याण में ट्वेल्थ में सिर्फ आपको गर्ल्स को मिलता है, लेकिन पोस्ट मैट्रिक की बात की जाए ट्वेल्थ में गर्ल्स बॉयज़ दोनों को मिलता है। तो आप अगर बॉय हैं तो ट्वेल्थ में आपको पोस्ट मैट्रिक के लिए आवेदन करना है, ठीक है। अगर आप गर्ल्स हैं तो आप ई कल्याण में भी कर सकते हैं, पोस्ट मैट्रिक में भी कर सकते हैं, डबल छात्रवृत्ति आप ले सकते हैं। वहीं टेंथ की बात करें तो टेंथ वाले लड़का हो या लड़की हो, ई कल्याण में भी और पोस्ट मैट्रिक दोनों में यहाँ पे ऑनलाइन कर सकते हैं और डबल छात्रवृत्ति प्राप्त कर सकते हैं, जैसा कि पिछले साल छात्रों ने किया है। ई कल्याण का पैसा आ गया है, पोस्ट मैट्रिक का पैसा जो है वो आने वाला है पिछले साल के छात्रों का, और आप भी यहाँ पे अब ऑनलाइन कर सकते हैं। कब ऑनलाइन कर सकते हैं ये जान लीजिए। पिछले साल जो ऑनलाइन की प्रक्रिया 2021 में जो पास किए थे उनकी प्रक्रिया थोड़ी देर से शुरू हुई थी, क्योंकि उस टाइम जो है लॉकडाउन और कोरोना के केसेज चल रहे थे, तो ऐसे में जो है सब कुछ लेट लतीफ़ हुआ था। लेकिन इस बार जो है लेट के चांसेज नहीं है, समय पे ई कल्याण की छात्रवृत्ति के लिए ऑनलाइन मांगा जाएगा। बिल्कुल आप लोग सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार रखिए और जो बैंक बताए गए हैं उसमें आपके अकाउंट नहीं है तो अकाउंट खुलवा लें, क्योंकि छात्रवृत्ति की ऑनलाइन की बात की जाए, छात्रवृत्ति का जो ऑनलाइन का प्रोसेस होगा ट्वेल्थ वालों का और टेंथ वालों का खासकर, तो नेक्स्ट मंथ में ट्वेल्थ वाले का ऑनलाइन शुरू होने जा रहा है। उम्मीद ऐसे लगाई जा रही है कि ई कल्याण छात्रवृत्ति के लिए आवेदन नेक्स्ट मंथ में शुरू कर दिए जाएंगे और वहीं पोस्ट मैट्रिक की स्कॉलरशिप का आवेदन भी नेक्स्ट मंथ के मिड में शुरू किए जाने की संभावना यहाँ पे बताई गई है। हालांकि टेंथ वाले छात्रों को थोड़ा वेट करना होगा, तो जो भी अपडेट आएगी इस चैनल पे मिलती रहेगी। तो जो भी देख रहे हैं उन्हें अच्छा लगा है वीडियो तो वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर करें और चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से क्लिक कर ले ताकि हर अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thanks for watching this video.